तसवारिया बासा में चल रहे पंच दिवसीय विष्णु महायज्ञ का शनिवार को चारभुजानाथ की मूर्ति व कलश स्थापना के साथ संपन्न हुआ। प्रातः शुभ मुहूर्त में चारभुजानाथ का अभिषेक कर चांदी के बैवान में गाजे बाजे व हरिबोल प्रभात फेरियों के साथ नगर भ्रमण करवाया गया। जगह जगह पर भगवान की आरती व अगवानी की गई व ड्रोन हेलीकॉप्टर द्वारा पुष्प वर्षा की गई। अभिजीत मुहूर्त में नवनिर्मित चारभुजा मंदिर में मूर्ति व स्वर्ण कलश की स्थापना की गई। कलश की बोली छह लाख इक्यासी हजार लाख रामस्वरूप खिगडेल के छोड़ी गई और उन्हीं के हाथों से मंदिर शिखर पर कलश की स्थापना की गई व चारभुजानाथ के त्रिलोकचंद्र रमेश चंद्र सोमानी की तरफ से छप्पन भोग लगाया गया और महाआरती के साथ प्रसाद वितरण कर भंडारे का आयोजन किया गया। इस दौरान पूरा मंदिर भगवान के जयकारों से गूंज उठा। प्रतिष्ठा के तहत मंदिर परिसर की फूलों और आकर्षक विद्युत रोशनी से आकर्षक सजावट की गई। संत दिग्विजय राम राम स्नेही के द्वारा ग्रामीणों को प्रवचन के द्वारा संबोधित किया व समिति द्वारा भमाशाहों का सम्मान किया, जिसमें समिति कार्यकर्ता व ग्रामीण मौजूद थे।
पूरे ग्राम तसवारिया भाषा की ओर से किया जा रहा है।
पूजानाथ मंदिर के मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में उपस्थित सभी मुद मंगलमय संत समाजू विराजित सभी संत महापुरुषों के पावन चरण कमलों में कोटिशः प्रणिपात।
वर्तमान सभी चिकित्सा प्रणाली से हारे हुए मरीज अब पंचतंत्र चिकित्सा प्रणाली से पूर्ण रूप से स्वस्थ हो रहे हैं। ऐसा ही नज़ारा देखने को मिल रहा है गंगापुर के पास नादनशाह गांव में गिरगौ सेवा वाले रणजीत सिंह राव द्वारा दी जा रही चिकित्सा में सभी रोगों पर कारगर साबित होती जा रही है। ऐसा लग रहा है कि अब भारत की जनता को स्वस्थ होने के लिए किसी भी प्रकार की जहरीली दवा का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा।
यहाँ पहुँचने वाले मरीज या तो ज़्यादा समय से बीमारी झेल रहे थे या डॉक्टर की टीम ने उन्हें आजीवन बीमार घोषित कर दिया था। जीना है तो गोली लेनी ही है। ऐसे कई मरीज रोज नादनशाह अपनी चिकित्सा लेकर ठीक हो रहे हैं। कई दशक लोग रोज ठीक होते दिख रहे हैं। राव ने बताया कि यह चिकित्सा कैसे कार्य करती है, इसका प्रशिक्षण भी देते हैं। प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद प्रशिक्षु खुद भी चिकित्सा कर सकता है। यह चिकित्सा सरल तरीके से संभव है। सभी जानते हैं हमारा शरीर पंचतत्व से बना है, पंचतत्व से संचालित होता है, पंचतत्व में ही विलीन होता है। इसमें साफ होता है कि इन्हीं तत्वों के असंतुलन से बीमार होते हैं। अगर इन्हें संतुलित कर दिया जाए तो रोग मुक्त हो सकते हैं। श्री गणेश उत्सव प्रबंध एवं सेवा समिति एवं भीलवाड़ा जिला माहेश्वरी सभा के तत्वाधान निःशुल्क घुटना जोड़ दर्द एवं प्रत्यारोपण जांच परामर्श शिविर 19 जून रविवार को प्रातः साढ़े नौ से डेढ़ बजे तक अपना घर वृद्धाश्रम आरसी व्यास कॉलोनी भीलवाड़ा में आयोजित किया जाएगा। समिति मीडिया प्रभारी महावीर समदानी ने बताया कि Fort Ortho HCG Ahmedabad hospital के doctor Himanshu Mathur, MA ortho senior एवं प्रत्यारोपण विशेषज्ञ मोबी रिस्टोर तकनीकी जिसमें बिना टाके से घुटना प्रत्यारोपण करते हैं एवं doctor Praveen Nandwana DNB ortho partially घुटना प्रत्यारोपण विशेषज्ञ द्वारा जोड़ों में दर्द एवं प्रत्यारोपित हुए घुटनों की जांच करेंगे। जोड़ों में दर्द की ओपीडी देश विदेश में चौबीस हजार से अधिक सफल सर्जरी करने वाली टीम के अनुभवी चिकित्सक है। फोर्ट ऑर्थो के अनिल शर्मा ने बताया कि हॉस्पिटल में ऑपरेशन किए जाने वाले रोगियों को रियायती दर एवं आरजीएचएस के पैनल में नो रिप्लेसमेंट व अन्य ऑपरेशन के लिए आरजीएचएस से कैशलेस सुविधा भी उपलब्ध कराई जाएगी। अग्रवाल महिला मंडल एवं नवयुवक मंडल द्वारा ग्रीष्मकालीन अभिरुचि प्रशिक्षण शिविर, जिसमें शारीरिक स्वास्थ्य से जुड़ी क्रियाएं जैसे स्केटिंग, ध्यान योग, डांस, मोबाइल टेक्नोलॉजी सिखाना, आत्मरक्षा, दोपहिया वा, वाहन प्रशिक्षण, कथक व घूमर नृत्य, garba dance, drawing, painting, card making, how to make soil plant, सिलाई, मेहंदी, बुटीक एम्ब्रॉयडरी, लेखन कला, मंडाला आर्ट, हैंडीक्राफ्ट व कुंदन वर्क कला, आइसक्रीम की क्लासेस के साथ महिलाओं के लिए प्रोत्साहन को बढ़ाते हुए व्यंजन स्टॉल, शॉपिंग स्टॉल जैसे गतिविधियों के लिए मौका दे रही है। अध्यक्ष दीपिका निमोदिया ने बताया, समर कैंप में चार साल की बालिका डांस सीख रही है, वह सत्तर साल के पुरुष मोबाइल चलाना सीख रहे हैं। 200 से अधिक बच्चे व महिलाएं एवं पुरुष इस समर कैंप में हिस्सा ले रहे हैं। समर कैंप में हिस्सा लेने वाले बच्चों के माता पिता, भाई बहन समर कैंप में लग रहे हैं। मिनी मेले में शॉपिंग व चटपटे व्यंजन का लुत्फ उठा रहे हैं। अग्रसेन विद्यापीठ स्कूल के सचिव जीपी सिंगल ने प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं। बच्चों को प्रोत्साहित किया। मंडल सदस्य सेक्रेटरी ऋतु अग्रवाल, वंदना अग्रवाल, बीना अग्रवाल, आशा अग्रवाल सहित काफ़ी लोग उपस्थित रहे।
लॉयंस क्लब शक्ति एवं जॉइंट क्लब प्रगति के अध्यक्ष सोनाक्षी शर्मा ने बताया कि सांगानेर रोड स्थित हाथी वाले मंदिर पर एकादशी के अवसर पर शारदा सारस्वत की तरफ से राहगीरों को शीतल पेय पदार्थ व जल से पिलाया गया। इस अवसर पर शरद व शारदा सारस्वत, विनीता जैन, मंजू पोखरना आदि उपस्थित थे। शनिवार को उपखंड क्षेत्र के सबलपुरा दड़ावट गांव में चारभुजा मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम विधि विधान के साथ संपन्न हुआ। मूर्ति स्थापना के इस अवसर पर कलश यात्रा निकालकर कलश स्थापना व पंच दिवसीय कुंड यज्ञ कार्यक्रम रखा गया। मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा के इस कार्यक्रम के साथ ही पूर्ण आहुति दी गई व ग्रामीणों सहित पुजारी कूपाराम गुज्जर, कार्यकारी सरस डेयरी चेयरमैन निम्बाराम गुज्जर, सोहनलाल गिरदावर, उदयलाल सहित कई सामाजिक उपस्थित रहे।